Hello my dear students, welcome to Dream Classes. जल्दी जल्दी से आप सभी लोग कनेक्ट हो जाइए, जुड़ जाइए, लाइव हो जाइए हमारे साथ। uh, गले में काफ़ी कोल्ड होने की वजह से काफ़ी दिनों से क्लासेस बिल्कुल रुक रुक के चल रहा है, पर कोई नहीं, हम लोग कंटिन्यू करेंगे। और आज हमारा गौस का प्रमेय, जो हमारा फर्स्ट यूनिट का थर्ड लेसन थर्ड है, गौस का प्रमेय, वो हमारा आज क्लियर हो जाएगा। कल से हम लोग कैपेसिटर संधारित्र पे पढ़ेंगे। और बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर ऑब्जेक्टिव और शॉर्ट क्वेश्चन वो भी होगा, उसके भी क्लासेस हम लोग लगवाएंगे और न्यूमेरिकल्स की भी क्लासेस होगी, ठीक है। तो कल से हमारा संधारित्र कैपेसिटर शुरू कर रहे हैं, बीच बीच में आपको न्यूमेरिकल्स की क्लासेस होते रहेगी। और आज की क्लास शुरू करने से पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि टेलीग्राम पे हमारा चैनल है Dream Classes के नाम से। नॉर्मली प्ले स्टोर से टेलीग्राम का ऐप डाउनलोड करके वहाँ पर अगर आप Dream Classes सर्च करते हैं तो हमारा चैनल दिख जाएगा, उसको ओपन करके नीचे JOIN कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको नोट्स वगैरह भी मिलते रहता है और जो भी लाइव क्लासेस होती है उसका नोटिफिकेशंस वगैरह भी वहाँ पे मिलता है, ठीक है। चलिए, और प्ले स्टोर से लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं हमारा Dream Classes के नाम से। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, कल आई मीन पिछले क्लास में हमने क्या पढ़ा था, रेडी हो आप सभी लोग? ठीक है, गर्मी काफ़ी है पर कोई नहीं, हमें पढ़ना है, आगे बढ़ना है। तो जो जो हमारा टॉपिक था पिछले क्लास में, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कि एक समतल आवेशित अचालक के निकट, पॉइंट टू बी नोटेड, कल हमने पढ़ा था पिछले क्लास में कि एक समतल आवेशित अचालक के निकट किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की गणना करें। लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे कि एक समतल आवेशित चालक के निकट किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की गणना या विद्युतीय क्षेत्र को ज्ञात करना। तो देखिए, पिछले क्लास में भी हमने चालक और अचालक में अंतर बताया था। चालक में हमने बोला था कि चालक पर जो हम आवेश देंगे वह उसके चारों ओर एक समान रूप से रहेगा, यानी चालक के अंदर आवेश नहीं जाएगा, उसके बाहरी सतह पर पूरी तरह से संपूर्ण सतह पर विद्यमान रहेगा। लेकिन अचालक में क्या है ना कि आप जहां आवेश दे दो, जहां आप आवेश दे दो आ, वहीं पे वो चला जाता है, मतलब चाहे वो सतह के अंदर हो या बाहर हो। तो कल की क्लास में हमने आपको बताया था कि इस तरह का एक शीट होगा, मानकर चलिए इस तरह का ये शीट है, तो ये शीट जो है ऐसे मानकर चलते चलिए, मानकर चलिए कि ये एक समतल आवेशित चालक है, एक पतली सी सीट है, और ये जो ये फिगर जो बना है ना इसी सीट का है। लेकिन आपके मन में चल रहा होगा कि ये सीट ऐसे रखा हुआ है, जी नहीं, ये सीट हमने ऐसे रखा है, ठीक है, ये सीट हमने ऐसे रखा है, यानी इसके इस सतह पर आवेश होगा, इस सतह पर आवेश होगा। पिछले क्लास में हमने सीट को ऐसे रखा था और बेलनाकार गौसीय पृष्ठ की कल्पना की थी और अंदर से बेलन को इस फिगर से मतलब आर पार कर दिया था, क्योंकि बीच में भी आवेश था, क्योंकि ये अचालक था तो अचालक में यहाँ भी आवेश था, यहाँ भी आवेश था और यहाँ भी आवेश था, या सीधे सीधे कहिए अचालक के अंदर भी आवेश था। लेकिन आज के क्लास में सिर्फ यहाँ पे आवेश होगा, यहाँ पे आवेश होगा, इस सतह पर आवेश बिल्कुल नहीं होगा। इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ये देना चाहेंगे, सीट को ना पकड़ के अगर मानकर चलिए कि हम कोई बुक उठा लेते हैं, जैसे मानकर चलो कि ये कॉपी हमने अपने हाथ में रखा है, ठीक है, तो मानकर चलिए कि ये एक समतल आवेशित चालक सीट है, चालक चादर है, चालक समझिएगा, अचालक नहीं। तो इसमें कहाँ कहाँ आवेश होगा? आवेश यहाँ रहेगा, आवेश यहाँ रहेगा और यहाँ पर आवेश नहीं रहेगा, क्योंकि ये एक चालक सीट है, चालक चादर है। तो चालक में आवेश जो होता है वो सतह के बाहर होता है, यानी यहाँ और यहाँ। तो अब सवाल है कि जो आज जो हम गौसीय पृष्ठ की कल्पना करेंगे सर, वो भी आज इसको चीरते हुए ऐसे चीरते हुए बाहर निकलेगी क्या? तो हम कहेंगे नहीं, आज जो है ना इसको चीरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज जो गौसीय पृष्ठ हम बनाएंगे वो इस तरह से बनाएंगे, मतलब ऐसे लाएंगे और यहाँ तक लाने के बाद मतलब यहाँ ऐसे रख सकते हैं। तो सवाल है कि सर इसको चीर कर ऐसे क्यों नहीं गौसीय पृष्ठ बनाएंगे? ये जो बेलनाकार गौसीय पृष्ठ है ये आपने यहाँ तक क्यों नहीं बनाया, यहाँ तक ही क्यों छोड़ दिया है? तो रीज़न मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इसके अंदर आवेश शून्य है, क्योंकि ये एक चालक है और चालक के अंदर जो आवेश होता है वो शून्य होता है, ठीक है। तो विद्युतीय क्षेत्र ई का मान भी शून्य होगा, आवेश Q जीरो है, E जीरो है, तो इसके अंदर जब आवेश ही जीरो है तो गौसीय पृष्ठ बनाकर क्या करिएगा आप, ठीक है। इस कारण से हम गौसीय पृष्ठ की कल्पना क्या करेंगे, ऐसे लाएंगे बेलनाकार गौसीय पृष्ठ और यहीं तक रखेंगे, इसको ऐसे नहीं करेंगे। क्लियर है? अच्छा, कल के क्लास में आपने पढ़ा था कि एक, अ, अचालक सीट था, I mean पिछले क्लास में, और इसके चारों तरफ और अंदर भी हमने आवेश को डाल दिया। तो लास्ट में जो फाइनली हमारा आंसर क्या आया था, अ, अ, आया था लास्ट में फाइनली हमारा विद्युतीय क्षेत्र का मान ई बराबर आया था, मे बी ई बराबर आया था सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट, हाँ या ना? क्या पिछले क्लास में हमारा ये आंसर आया था? बताइएगा। सिग्मा बटे, सही है ना जी, हाँ, सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट आया था। कल की क्लास की बात करें, पिछला जो हमारा क्लास हुआ था क्लास नंबर 25, ये अभी 26 हो गया। तो हमने जब विद्युतीय क्षेत्र की गणना की थी, कल का क्लास था हमारा पिछला क्लास, कि एक समतल आवेशित अचालक, यहाँ हमने चालक लिखा है, अचालक के निकट किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की गणना, तो हमने ई बराबर निकाला था सिग्मा बटे इप्सिलॉन नोट, और अचालक था तो एक सतह पर आवेश होगा, इस साइड आवेश होगा, ठीक है, और अब जो है वो दूसरे साइड आवेश होगा। तो कहेंगे कि जब एक तरफ आवेश जो निकलेगा वो सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट होगा, दूसरे तरफ जो आवेश होगा वो सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट होगा। तो चालक के बाह्यतम सतह पे कुल आवेश क्या होगा, तो हम कहेंगे कि समीकरण एक और इसको समीकरण दो अगर माने तो अगर हम जोड़ते हैं तो सिग्मा बटे two epsilon naught plus sigma बटे टू इप्साइलन नोट, तो यह हमारा टू इप्साइलन नोट, ये हमारा हो जाएगा एलसीएम, तो सिग्मा प्लस सिग्मा, तो टू सिग्मा बटे टू इप्साइलन नोट, और ये टू से टू कैंसिल हो गया, यानी फाइनली जो होगा वो आज का हमारा आंसर आने वाला है सिग्मा बटे इप्साइलन नोट। कब? जब एक समतल आवेशित चालक के निकट किसी बिंदु पर हमें विद्युतीय क्षेत्र की कल्पना करेंगे, तब आज हमारा ये आंसर आएगा। लेकिन कहिएगा सर इतने से काम थोड़ी चलेगा, एग्जाम में इतने से काम नहीं चलेगा, पूरा डेरिवेट करके बनाइए। तो अब हम इसको मिटा देते हैं, ये बस फॉर्मेलिटी के लिए था, आपको समझाने के लिए था कि हम डायरेक्टली भी इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि जब चालक सीट अचालक था तो सिग्मा बटे इप्साइलन नोट आया, चालक हुआ तो दोनों तरफ आवेश होगा ना, सतह के दोनों तरफ आवेश होगा, क्योंकि बीच में नहीं होगा लेकिन दोनों तरफ होगा। तो जब दोनों तरफ आवेश होगा तो ऑब्वियसली एक तरफ का आया सिग्मा बटे टू इप्साइलन नोट, दूसरे तरफ भी तो आएगा सिग्मा बटे टू इप्साइलन नोट, तो सिग्मा बटे two epsilon naught plus sorry sigma बटे इप्साइलन नोट प्लस सिग्मा बटे इप्साइलन नोट, तो वो हमारा कट के आ जाएगा क्या, क्लियर है ना जी? हाँ जी, सिग्मा बटे टू इप्साइलन, सॉरी माफ़ी चाहेंगे, आया था सिग्मा बटे two epsilon naught plus sigma बटे टू इप्साइलन नोट, तो सिग्मा टू इप्साइलन नोट हमारा एलसीएम हो गया, तो सिग्मा प्लस सिग्मा, तो टू सिग्मा बटे epsilon naught, two epsilon naught, two से टू, तो आज जो हमारा आंसर आएगा ये हम इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। चलिए अब इस चीज़ को हम करते हैं कवर। कहिएगा सर बहुत हो गया, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं एक्चुअली मैंने बोला था कि दो तीन दिन से क्लासेस रुकी हुई थी, गले में कुछ कोल्ड वगैरह हो गया था, इस कारण से हम लोग क्लासेस ठीक से कंटिन्यू कर नहीं पा रहे थे। तो ये एक अचालक सीट है, सॉरी माफ़ी चाहेंगे, चालक सीट है, तो यहाँ आवेश शून्य होगा। तो यहाँ पर जो हमने आवेश रखा है क्यू, ये थीटा नहीं क्यू है ज़ीरो, और ई विद्युतीय क्षेत्र का मान भी होगा ज़ीरो, क्योंकि आपने पढ़ा है कि एक बंद गौसीय पृष्ठ के अंदर, एक बंद गौसीय सॉरी एक चालक पदार्थ के अंदर आवेश जो होता है वो शून्य होता है, अचालक के अंदर आवेश होता है। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया कि मानकर चलिए कि ये एक चालक शीट है, ठीक है, चालक शीट है पतला सा इस तरह का, अभी अभी मैंने आपको इंटरफेस दिया है, सॉरी, एक पतला सा शीट है इस तरह से, ठीक है, जिसको हमने इस तरह से दर्शाया है, और यहाँ से किसी बिंदु पर, किसी बिंदु P पर हमें विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता को या विद्युतीय क्षेत्र को मान ज्ञात करना है। तो यहाँ से हमने क्या कर लिया कि बंद एक बेलनाकार, बेलनाकार गौसीय पृष्ठ की कल्पना कर ली, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कहेंगे कि माना कि S एक समतल आवेशित जिसके प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश सिग्मा है। अच्छा, कल भी हम लोग पढ़े थे कि पृष्ठीय आवेश घनत्व, जिसका फॉर्मूला होता है आवेश बटे क्षेत्रफल, और इसको हम किस चीज़ से डिनोट करते हैं, सिग्मा से डिनोट करते हैं। ये हम कल के क्लास में करे थे, ठीक है। तो पहले हम इस चीज़ को अच्छे से करते हैं, फिर आगे दो तरीके से, एक फार्मूला से, एक गॉस के नियम से, ठीक है। तो हम कहेंगे कि माना कि ये हमने आज लिख दिया ताकि आपको समझ में ज़्यादा है, माना कि यस एक समतल आवेशित चादर है, शीट है, ठीक है, ऐसा लिख दो, चादर भी लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। कि माना कि यस एक समतल आवेशित सीट है जिसके प्रति एकांक क्षेत्रफल, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश जो है वो सिग्मा है। चादर के निकट पी कोई बिंदु है, पी कोई बिंदु है जहां हमें विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता को, तीव्रता के मान को ज्ञात करना है। और विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता के मान को ज्ञात करने के लिए ए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का एक बेलनाकार गौसीय पृष्ठ की कल्पना की गई। ए अनुप्रस्थ काट के, ए अनुप्रस्थ काट के, ठीक है, क्लियर। माना कि यस एक समतल आवेशित सीट है जिसके प्रति एकांक, आप लोग भी लिखो, ठीक है, कि माना कि यस एक समतल आवेशित सीट है जिसके प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश सिग्मा है। चादर के निकट पी कोई बिंदु है जहां हमें विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है और विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करने के लिए ए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल का एक बेलनाकार गौसीय पृष्ठ की कल्पना की गई है। अब प्रश्न आएगा, सर आपने कल बेलन बाहर तक कर दिया था, आज क्यों नहीं किया? आज हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि ये एक आवेशित चालक है, शीट है, तो चालक के अंदर आवेश होता ही नहीं है, तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है, आवेश होगा ही नहीं तो बाहर जाने से क्या फ़ायदा, इसको चीर कर जाने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, कुछ निकलेगा नहीं। तो चलिए अब देखिए ये गोलाकार सतह है, पहले हम लोग समतल पे बात करते हैं। ये समतल सतह है, तो समतल सतह, अच्छा विद्युतीय क्षेत्र ई जो होता है वो प्लस से दूर, कहाँ होता है, प्लस से दूर होता है। तो ये मानकर चलिए कि विद्युतीय क्षेत्र की दिशा है, और आपने पढ़ा होगा क्षेत्रफल सदिश जो विद्युतीय क्षेत्र के लंबवत होती है, ठीक है, सॉरी विद्युत क्षेत्र रेखाओं के लंबवत होती है, ठीक है, मतलब जिस तरह से आप सीट ऐसे रखेंगे तो इसके लंबवत होगी, तो सतह के लंबवत होती है, सॉरी। तो ये जो है डी एस अल्पांश हमने यहाँ माना, तो जब जिधर क्षेत्रफल सदिश है उधर ही विद्युत क्षेत्र की दिशा है, तो यहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि थीटा की जो वैल्यू होगी जीरो डिग्री, आपको पता है। अब यहाँ पर एक डी एस अल्पांश ले ले तो क्षेत्रफल सदिश जो होगा इसके लंबवत होगी, यानी ये हमारा क्षेत्रफल सदिश है डी एस, ठीक है, ये क्षेत्रफल सदिश है, और विद्युत क्षेत्र की दिशा एक तरफ ही होती है, बार बार वो चेंज नहीं होगा, तो विद्युत क्षेत्र की दिशा ऐसे ऐसे, ठीक है, तो यहाँ पर जो थीटा जो होगा वो 90 डिग्री होगा। अब देखिए समतल के लिए थीटा वैल्यू, समतल वन के लिए थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री, गोलाकार वन के लिए थीटा की वैल्यू 90 डिग्री। सिंपल सी बात है, यहाँ पर गोलाकार टू के लिए, ठीक है, गोलाकार टू के लिए थीटा की वैल्यू 90 डिग्री और समतल के लिए थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री। यानी समतल के लिए हम सीधे सीधे क्लियर करके लिख देते हैं कि जब सतह समतल होगी तो थीटा जो होगा वो जीरो डिग्री होगा, सतह जब गोलाकार होगा तो थीटा जो होगा वो 90 डिग्री होगा। ये आप नोट करो, ठीक है। अब हम यहाँ से लिखते हैं गाउस के, नहीं सॉरी, अब हम लिखेंगे फॉर्मूला से, इसको करते हैं, ठीक है, कहेंगे फॉर्मूला से, फॉर्मूला से आपको पता है दो तरीके से निकालेंगे, एक फॉर्मूला से एक गाउस के नियम से, दोनों को आपस में बरा-, बराबर कर देंगे फाई का मान। तो फाई बराबर आपने पढ़ा है। अब देखिए कहाँ कहाँ हम गौ-, अ, कहाँ कहाँ विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता को, विद्युतीय क्षेत्र के मान को ज्ञात कर सकते हैं। एक यहाँ समतल सतह के लिए, गोलाकार, गोलाकार समतल, यानी चार जगह हम करेंगे। तो कहेंगे समाकलन पूरे सतह के लिए, पहले समतल वन के लिए, समतल वन के लिए E D S cos theta plus समाकलन पूरे सतह के लिए E D S cos theta, गोलाकार के लिए, गोलाकार वन के लिए, गोलाकार वन के लिए, ठीक है, प्लस समाकलन E D S cos theta किसके लिए, समतल वन के लिए, समतल टू के लिए, इसके लिए जी थीटा की वैल्यू जहाँ जीरो आएगा समतल के लिए, प्लस समाकलन E D S cos theta और ये कहेंगे गोलाकार टू के लिए। चलो यहाँ तक क्लियर है, क्लियर है ना। अब देखिए अब हम लोग फाई की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं। फाई बराबर समाकलन करेंगे, ठीक है, E D S cos theta, समतल वन के लिए थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री, तो हम कहेंगे E D S cos zero degree, ठीक है, कॉस जीरो डिग्री प्लस समाकलन ठीक फाई। अब ई डी एस गोलाकार वन के लिए थीटा की वैल्यू नब्बे डिग्री, तो कहेंगे ई डी एस कॉस नब्बे डिग्री प्लस समाकलन करेंगे ई डी एस, एक सेकेंड, अब सॉरी समाकलन करेंगे। अब देखिए थोड़ा सा रुकिएगा, हाँ यहाँ तक क्लियर है कॉन्सेप्ट आप सभी का। अब जैसे मानकर चलिए कि हमें समतल टू के लिए कॉस थीटा की वैल्यू लगानी है, तो समतल टू है कहाँ? समतल टू यहाँ पर है, पॉइंट टू बी नोटेड, समतल टू यहाँ पर है, कहाँ पर? जहाँ पर विद्युतीय क्षेत्र है ही नहीं, क्योंकि एक चालक सीट है और चालक सीट के अंदर विद्युतीय क्षेत्र नहीं होता है। तो समतल आपने रखा कहाँ? समतल सतह जो है वो यहाँ पर है, और यहाँ पर भले ही थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होगा, लेकिन आप बताइए क्या यहाँ पर आवेश है? आवेश नहीं तो क्या विद्युत क्षेत्र होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो ये तो पूरा टर्म जीरो हो गया, यानी समतल के लिए मान ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? जीरो होगा, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर आवेश तो है ही नहीं। तो आप कैसे E D S cos zero, E D S cos नब्बे लगाओगे? पॉइंट टू बी नोटेड, चालक शीट के बाहर, ठीक है, आवेश था तो हमने जीरो भी रखा, नाइन्टी भी रखा। अब कहिएगा सर समतल टू के लिए भी जीरो रख दीजिए ना, और गोलाकार टू के लिए नब्बे रख दीजिए, कैसे रखिएगा? यहाँ आवेश तो है ही नहीं, तो जब आवेश ही नहीं है तो विद्युतीय क्षेत्र का मान शून्य होगा। क्या फर्क पड़ता है हमें जीरो नब्बे रखने का, यानी यहाँ भी जीरो और यहाँ भी जीरो, क्योंकि गोलाकार भी तो यही है ना सीट के अंदर। ये देखो, भले यहाँ पर कॉस नब्बे नहीं रख सकते हैं और यहाँ कॉस जीरो नहीं रख सकते, यानी ये दोनों हमारा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ऑटोमेटिकली इग्नोर कर देते हैं उसको। समझ में आ रहा है ना, क्योंकि यहाँ पर आवेश जीरो है, यहाँ पर आवेश क्या है, जीरो है, तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। दोनों को हमने इग्नोर कर दिया कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए क्या, हमेशा के लिए इग्नोर कर दिया, ठीक है। चलिए, फाई बराबर समाकलन, अब E D S cos zero का मान क्या होगा, एक होगा, तो हम कहेंगे E D S cos zero का मान एक होगा, एक गुणे उतना। और आपको पता है समाकलन, सॉरी अब तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, माफ़ी चाहेंगे, थोड़ा सा इसको मिटाते हैं, हम्म, एक सेकेंड। समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट? लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा। मैंने अभी अभी बताया कि टेलीग्राम पे हमारा चैनल है Dream Classes के नाम से, प्ले स्टोर में सर्च कर लीजिए टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके, वहाँ Dream Classes सर्च करिएगा, आ जाएगा हमारा चैनल। फाई बराबर समाकलन E D S, cos zero का मान तो ऐसे भी एक होगा, तो एक गुने E D S, E D S ही होगा। और यहाँ पर कॉस नब्बे का मान जीरो होता है, तो कॉस नब्बे का मान जीरो होता है, तो जीरो गुने ई डी एस गुने जीरो करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो लिखने की क्या जरूरत है। अब आपको पता है कि समाकलन हम करेंगे डी एस का, तो ई जो है नियत है, इसको आगे कर देते हैं, तो फाई बराबर लिखेंगे ई समाकलन संपूर्ण सतह के लिए डी एस का, और डी एस का समाकलन यानी इसके लिए, और डी एस का समाकलन जो है आपने कल करवाया था, सॉरी बेलनाकार सतह के लिए ना, डी एस का समाकलन करेंगे इसका, तो इसको हम क्या माने थे, ए माने थे, तो डी एस के समाकलन के जगह पर हम इसको क्या रख सकते हैं, ए रख सकते हैं, यानी फाई बराबर जो होगा ई, और डी एस का समाकलन संपूर्ण सतह का जो मान हमने क्या माना है, ए माना है, तो ई इंटू ए बराबर फाई बराबर, सॉरी फाई बराबर ई ए। इसको आप समीकरण एक मान लो। एक बार सभी लोग जल्दी जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए यहाँ तक समझ में आया नहीं, प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए यहाँ तक आपको समझ में आया है नहीं आया, जल्दी से बता दीजिए समझ में आया नहीं, हाँ या ना। लाइक और शेयर कर दीजिए सभी लोग, जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए और एक बार कमेंट करके बता दीजिए आपको समझ में आया या नहीं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए यहाँ तक हो गया। अब हम कहते हैं गाउस के नियम से, थोड़ा सा इंक डाल लूँ मैं, ठीक है, थोड़ा सा आप इसको पहले से नोट करिए जल्दी जल्दी से सभी लोग, सबको समझ में आया से एस या नो, जल्दी जल्दी रिप्लाई करेंगे सभी लोग, हाँ या ना, कमेंट करिए जल्दी फास्ट फास्ट। लाइव चैट में आप कमेंट कर सकते हो, चैट कर सकते हो आप हमसे, ठीक है। भले ही हमारा ध्यान चैट पे कम रहता है लेकिन आपके पढ़ाने पर ज़्यादा रहता है, तो आप लोग बताएंगे समझ में आया नहीं।
बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज हमारा, और आज हमारा गाउस का नियम का जो भी टॉपिक है सब खत्म हो जाएगा, सिर्फ हमारा न्यूमेरिकल्स ऑब्जेक्टिव वो सब जो भी रहे वो बच जाएगा। अब हम लिखेंगे गाउस के नियम से, गाउस के नियम से आपको भी पता है कि गाउस का नियम कहता है कि फाई बराबर, फाई बराबर सिग्मा क्यू बटा इप्सिलॉन नोट। आपको पता है कि गाउस कहता है कि फाई बराबर गौसीय फ्लक्स फाई बराबर सिग्मा क्यू बटा इप्सिलॉन नोट। अब सवाल है सर सिग्मा क्यू मतलब बंद गौसीय पृष्ठ के अंदर आवेशों का कुल योग। तो अब बताइए बंद गौसीय पृष्ठ कितना है? अच्छा सॉरी, प्रति ये पृष्ठीय आवेश घनत्व आपने क्या पढ़ा था? सिग्मा। और सिग्मा को हमने सॉरी प्रति एकांक, देखिए ये सिग्मा जो है, ये सिग्मा क्या है? सिग्मा है प्रति एकांक क्षेत्रफल पर स्थित आवेश, ठीक है, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर स्थित आवेश। तो आप देखिए, ठीक है, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर स्थित आवेश क्या है? सिग्मा है, पॉइंट टू बी नोटेड। और टोटल क्षेत्रफल कितना है? हमने इसको क्या माना था? ए माना था। समझ में आ रहा है ना? प्रति एकांक क्षेत्रफल पर जो आवेश है, हमने कल भी लिखाया था आवेश बटे क्षेत्रफल, और प्रति एकांक क्षेत्रफल आवेश को हम सिग्मा से डिनोट करते हैं। सिग्मा बराबर हमने लिख दिया है आपको कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर स्थित आवेश। तो अब प्रति एकांक क्षेत्रफल ए है, सॉरी कुल क्षेत्रफल ए है और प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश सिग्मा है, तो कुल आवेश यानी सिग्मा क्यू बराबर हम कह सकते हैं कि सिग्मा क्यू फाई बराबर, सिग्मा क्यू बराबर हम कह सकते हैं कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश सिग्मा है और कुल क्षेत्रफल जो ए है तो सिग्मा क्यू का मान सिग्मा इंटू ए होगा। हाँ या ना, एक बार बताइएगा, कल के क्लास में भी हमने किया था कि सिग्मा क्यू का मान जो है सिग्मा इंटू ए लिया था, क्योंकि कुल क्षेत्रफल ए है और प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आवेश जो है सिग्मा है। ऐसे कह सकते हैं कि एक कलम का दाम सिग्मा है तो एक कलम का दाम ए, एक कलम का दाम सिग्मा इंटू है, एक कलम का दाम पाँच रुपया तो दस कलम का दाम दस पच्चे पचास। प्रति एकांक क्षेत्रफल यानी एक कलम का दाम प्रति एकांक एरिया पर आवेश सिग्मा लग रहा है तो कुल एरिया पर, ठीक है, तो कुल एरिया ए है, ए गुणे सिग्मा, तो यहाँ पर हमने सिग्मा इंटू ए कर दिया, ठीक है। तो फाइव बराबर हम इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं सिग्मा ए बटे इप्सिलॉन नोट। समीकरण दो, समीकरण, समीकरण दो, यहाँ तक देखिएगा सबको समझ में आ रहा है। वो सिग्मा है जी, सिक्सटी सिक्स नहीं है, सिग्मा है वो, उसको सिग्मा मानेंगे हम लोग। क्या मानेंगे? सिग्मा मानेंगे। एक बार सब बताइएगा समझ में आ रहा है या नहीं। इसको हम लिखेंगे सिग्मा, इसको हम लिखेंगे सिग्मा, ठीक है। चलो यहाँ तक क्लियर है। समीकरण एक मिल गया हमें फार्मूला से, समीकरण दो मिल गया गाउस के नियम से। अब यहाँ पर हम करेंगे बाबू कि समीकरण एक बराबर दो करेंगे तो विद्युतीय क्षेत्र ई का मान निकल जाएगा। तो समीकरण एक जो है, समीकरण एक जो है वो हमारा है ई इंटू ए बराबर समीकरण दो जो है वो सिग्मा इंटू ए बटे इप्सिलॉन नोट ए से एक, सॉरी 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 माफ़ी चाहेंगे, ये सिग्मा है, ठीक है। ए से ए हमारा कैंसिल हो गया तो विद्युतीय क्षेत्र ई का जो मान आया वो सिग्मा बटे इप्सिलॉन नोट, यही हमारा आंसर है। और इसी चीज़ की तलाश में हम 25 मिनट से लाइव क्लास कर रहे थे, ठीक है। एक बार प्लीज़ बता दीजिएगा समझ में आया नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो सभी लोग जल्दी जल्दी से, लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्ले स्टोर से Dream Classes का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा अगर आप एक कंप्लीट पैकेज चाहते हो तो। और आर के रुद्र सर जो क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश और इंग्लिश ग्रामर और बुक सॉल्यूशन दोनों ला चुके हैं Dream Classes के लर्निंग ऐप पर, ठीक है। तो आर के आर के रुद्र सर का लाइव क्लास ज्वाइन करना है या एक कंप्लीट पैकेज लेना है तो Dream Classes का लर्निंग ऐप जरूर डाउनलोड करिएगा। और उम्मीद है कि आज का ये जो क्लास है ये बिल्कुल समझ में आया होगा। ऑब्जेक्टिव का भी क्लास हम लोग जल्द लगाने वाले हैं और शॉर्ट क्वेश्चंस के भी क्लासेस हम लोग जल्द आपके लिए लाने वाले हैं। तो हमारा आज तीन लेसन क्लियर हो गया, गौस का प्रमेय। कल से अगर गले में खराश ना हो, कोल्ड ना हो, तो कल हम लोग, कल से हम लोग पढ़ेंगे संधारित्र कैपेसिटर। और अगर कल से ना हो पाए तो प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस रख लीजिएगा, फास्ट फास्ट उसको करेंगे, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। चार पांच क्लासेस कैपेसिटर की होगी, हमारा यूनिट वन क्लियर हो जाएगा, चार लेसन, ठीक है। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कंटिन्यू Dream Classes के साथ पढ़ते रहिए, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर आप भी थोड़ा मुस्कुराइए, आप दूसरे को मुस्कुराने के लिए बोलते हैं, तो हमें तो यही मानना है ना कि हमारी मुस्कुराहट तो आपके अंदर शामिल है, आप मुस्कुरा रहे हो तो हम ऑटोमेटिकली मुस्कुरा रहे हैं, नहीं, क्योंकि मैं बार बार बोलता हूँ कि आपकी सफलता हमारी पहचान, ठीक है। तो ये हमारा इसी चीज़ के लिए हम लोग आज कर रहे थे। आ, कल की क्लास में हमने ई की जो वैल्यू ली थी, ठीक है, वो हमारा आया था सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट, और आज हमारा क्या आया, सिग्मा बटे इप्सिलॉन नोट। और हमें इस, हम इस चीज़, इसी चीज़ की तलाश में इतने देर से क्लासेस को चला रहे थे। प्लीज़ एक बार लाइक शेयर कर दीजिएगा, आप लोग बहुत कंजूस हो गए होगे हो, लाइक और शेयर बिल्कुल नहीं करते हो। लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करवाइए अपने दोस्तों के साथ, और टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़िएगा, बार बार हम अपील कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ से बहुत बेनिफिट होने वाला है। वहाँ पे नोट्स वगैरह भी मिलेगा आपको, क्यूज़ वगैरह भी हम करवाने वाले हैं वहाँ पे, तो ऐसा नहीं कि टेलीग्राम को छोड़ के चला जाना है, उस पर जुड़ना है और हज़ारों हज़ार दोस्तों को जुड़ना है। फीस तो लग नहीं रहा है, नहीं, ऐप डाउनलोड करिए, वहाँ पे टेलीग्राम सर्च, टेलीग्राम में Dream Classes सर्च करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कहीं पे भी जाके खोज सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, ओके।